Hello everyone, welcome to NEET Guru classes. This is Mridul Tiwari. तो आज हम Mind map देखेंगे excretory product and their elimination का। तो जो अभी तक जितने भी चैप्टर मैंने Mind map के बनाए हैं उसमें से सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चैप्टर ये रहा है, तो इसी वजह से इसमें बहुत टाइम लगा है बनाने में, क्योंकि ये मतलब बहुत ही डिटेल्ड दिया गया है ncert में, इसी वजह से काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चैप्टर है। तो इसको सिंपल करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा, क्योंकि आपको पता है Mind map अगर सिंपल नहीं रहेंगे तो आपको समझ में नहीं आएंगे, फिर पढ़ने का फ़ायदा ही क्या है। तो इसको सिंपल करने में काफ़ी टाइम लगा है। तो बेसिकली इस Mind map को बनाने में मुझे लगभग छब्बीस आवर्स लग गए हैं, छब्बीस घंटे। पहले मैंने रफ किया था, इस Mind map को पूरा रफ में बनाया था, फिर फेयर में बनाया, फिर उसके बाद डायग्राम्स डायग्राम जो है मैंने अपने भाई से बनवाए हैं, तो उसका प्राइस भी उसने लिया है, ऐसा नहीं फ्री में नहीं बनाया, प्राइस लिया है। तो प्राइस के बारे में आखिरी में बताऊंगा कि प्राइस के तौर पर उसे क्या देना है, ठीक है। तो ये छब्बीस आवर का Mind map मुझे इसको बनाने में लगा, काफ़ी कॉम्प्लेक्स चैप्टर है। तो अगर वीडियो अच्छा लगेगा और Mind map अच्छा लगेगा तो शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा जरूर कि कैसा बना है, ठीक है। तो शुरू करते हैं इस Mind map को पढ़ाए पढ़ना। तो यहाँ से शुरू करेंगे, ठीक। ये पहला टॉपिक है। तो सबसे पहले ncert ने टॉक्सिसिटी के बारे में बताया गया है। टॉक्सिसिटी जो होती है अमोनिया में सबसे ज़्यादा, अमोनिया सबसे ज़्यादा टॉक्सिक होता है, फिर यूरिया उससे कम, और सबसे कम टॉक्सिक यूरिक एसिड होता है, ठीक। ये टॉक्सिसिटी है। अब जो एनिमल्स अमोनिया सिक्रेट करते हैं, अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं, उसे कहते हैं अमोनोटेलिक। जैसे फिशेस, एक्वेटिक एक्वेटिक इंसेक्ट्स और एम्फीबियंस जो होते हैं, ये अमोनिया को एक्सक्रीट करते हैं, तो इसे कहते हैं अमोनी अमोनोटेलिक। ये एनिमल्स अमोनोटेलिक हैं। जो अमोनोटेलिक एनिमल्स होते हैं इनमें no role of kidney in excretion, excretion में किडनी का कोई रोल नहीं होता, या फिर होता भी है तो बहुत ही ज़्यादा कम होता है, ठीक। तो कोई सिग्निफिकेंट रोल अमोनिया का उसमें एक्सक्रीशन में होता नहीं है, ठीक, किडनी का। तो अमोनोटेलिक में एक्सक्रीशन में किडनी का कोई रोल नहीं होता, ये ध्यान रखना है। दूसरा है यूरियोटेलिक। यूरियोटेलिक जो होते हैं वो मैमल्स होते हैं, टेरेस्ट्रियल एम्फीबियंस होते हैं, मैरीन फिशेस होती हैं, तो ये यूरियोटेलिक होते हैं। यूरियोटेलिक मतलब होता है यूरिया सिक्रेट करने वाले, ठीक। ये तीन एग्जांपल ध्यान रखिएगा। फिर है यूरिकोटेलिक। यूरिको यूरिकोटेलिक मतलब यूरिक एसिड सिक्रेट करने वाले, इसमें आता है रेप्टाइल, बर्ड्स, लैंड स्नेल्स और इंसेक्ट, ये सारे यूरिकोटेलिक होते हैं। तो बेसिकली ये जो एग्जाम्पल्स हैं ये NEET में पूछे जाते हैं, तो एग्जाम्पल्स आपको ध्यान रखना है। और अमोनोटेलिक में आपको ध्यान रखना है कि no role of kidney excretion, excretion में किडनी का कोई सिग्निफिकेंट रोल नहीं होता है, ठीक। और टॉक्सिसिटी भी याद रखनी है कि एमोनिया सबसे ज़्यादा, फिर यूरिया की, सबसे कम यूरिक एसिड की। अच्छा, ये Mind map जो है कॉम्प्लेक्स है, बड़ा है, डिटेल्ड है, तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। बहुत ही छोटा नहीं बन पाएगा, कम से कम आधे घंटे तो जाएंगे ही, ठीक। तो आधे घंटे का वीडियो होने वाला है, आराम से बैठ के पढ़िए और एक ही बार में पढ़ भी लीजिएगा पूरा। तो अब आते हैं दूसरे पार्ट पे। यहाँ पे आपको जैसे ह्यूमन की बात करें हम लोग में, तो हम लोग में किडनी होती है एक्सक्रीशन के लिए।
तो वैसे भी वैसे ही यहाँ पे भी कई सारे ऑर्गन दिए गए हैं, जैसे प्रोटोनेफ्रिडिया या फ्लेम सेल्स। तो प्रोटोनेफ्रिडिया या फ्लेम सेल जो है ये पाया जाता है प्लेटीहेलमिन्थिस, रोटीफर में, कुछ एनेलिड्स में, और एक सिफेलोकॉर्डेट है एम्फियोक्सस। तो एम्फियोक्सस एक सिफेलोकॉर्डेट है जिसमें फ्लेम सेल पाया जाएगा, ठीक। तो जब आपने एनिमल किंगडम चैप्टर पढ़ा था तो इतना तो आपको वहां पे बताया गया था कि फ्लेम सेल यानी कि प्रोटोनेफ्रिडिया प्लेटीहेलमिन्थिस का कैरेक्टर होता है, यानी प्लेटीहेलमिन्थिस में पाया जाता है। बाकी जो तीन पॉइंट है ये आपको ncert ने यहाँ बताया है, तो ये आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक। तो प्रोटोनेफ्रिडिया कहाँ पाया जाएगा? प्लेटीहेलमिन्थिस, रोटीफर, कुछ एनेलिड्स में, सिफेलोकॉर्डेट में। फिर नेफ्रिडिया, नेफ्रिडिया कहाँ पाया जाएगा? एनेलिड्स में। एग्जाम्पल है अर्थवर्म, अर्थवर्म में नेफ्रिडिया पाया जाएगा, ठीक। फिर आते हैं मैल्फिजियन ट्यूब्यूल, मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स पाया जाता है इंसेक्ट्स में, ठीक। फिर है एंटीनल या फिर ग्रीन ग्लैंड, एंटीनियल ग्लैंड या फिर ग्रीन ग्लैंड जो होता है ये क्रस्टेशियंस में पाया जाता है। एग्जाम्पल प्रॉन, प्रॉन एक क्रस्टेशियन है, ठीक। तो ये अलग अलग तरह के एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स दिए गए हैं जो कि आपको ध्यान में रखने हैं, क्योंकि ये क्वेश्चंस में काफ़ी बार पूछे जाते हैं NEET के क्वेश्चंस में, ठीक है। जैसे हमारे में किडनी होता है वैसे इनमें अलग अलग तरह के एक्सक्रीटरी ऑर्गन होते हैं, ठीक। अब आते हैं यहाँ पे, तो अब हम पढ़ते हैं किडनी में। ये तो ये फिगर है और ये कुछ फैक्ट है किडनी के बारे में, ठीक है। तो फिगर ncert में दो तीन दिए गए हैं, लेकिन सबसे डिटेल्ड फिगर यही है और ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें जो जो भी चीज़ें हैं आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ शुरू करते हैं। जो किडनी होती है इसमें दो पार्ट होते हैं, एक होता है कॉर्टेक्स और दूसरा होता है मेडुला। मेडुला यहाँ पे नहीं लिखा है, अभी क्यों नहीं लिखा ये चीज़ मैं बताऊंगा। जो कॉर्टेक्स होता है ये बाहर वाला पार्ट होता है, ये जो पिंक कलर का दिख रहा है बाहर वाला पार्ट, इसको कहते हैं कॉर्टेक्स। ये अंदर वाला नहीं, सिर्फ बाहर वाला पिंक, ठीक, इसको कॉर्टेक्स कहते हैं। तो किडनी में दो पार्ट, कॉर्टेक्स बाहर वाला, अंदर वाला पार्ट जो बचा जिसमें ये सारी चीजें, इसको कहते हैं मेडुला, ठीक। तो इसी वजह से मेडुला मैंने लिखा नहीं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा, किडनी में दो part, outer cortex, inner medulla, ठीक। तो अब देखते हैं यहाँ पे, अब ये जो कॉर्टेक्स है पिंक कलर का, ये कॉर्टेक्स आप देख रहे हैं इन दोनों के बीच में जाके घुस गया है। ये कॉर्टेक्स यहाँ था, अंदर जाके यहाँ तक घुस गया है इन दोनों के बीच में। अब ये दोनों क्या चीज़ है? मेडुलरी पिरामिड है। तो ये एक मेडुलरी पिरामिड है, ये एक मेडुलरी है, एक मेडुलरी ये है, इस तरह के मेडुलरी पिरामिड है। मेडुलरी पिरामिड के बीच में कॉर्टेक्स अंदर जाके घुस गया है, जैसे यहाँ पे घुस गया। और जो कॉर्टेक्स अंदर जाके घुसेगा तो उसे कहते हैं हम कॉलम ऑफ बर्टिनी, तो उसी को कॉलम ऑफ बर्टिनी कहते हैं, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा कि कॉलम ऑफ बर्टिनी क्या है, बेसिकली कॉर्टेक्स है जो कि मेडुलरी पिरामिड के बीच में घुस घुस गया है या फिर अंदर चला गया है, ठीक। अब अंदर के पार्ट्स पे आते हैं। अब ये जो पार्ट है जो स्किन कलर का किया गया है, इसको हम कहते हैं रीनल पेल्विस, ठीक है, रीनल पेल्विस। और रीनल पेल्विस जब अंदर की ओर जाता है, यहाँ पे, यहाँ पे या फिर यहाँ पे, तो इसको हम कहते हैं कैलिक्स का बनना, ठीक। तो यहाँ पे एक कैलिक्स बना है, एक कैलिक्स यहाँ बना है, एक कैलिक्स इस जगह बना है, एक कैलिक्स इन दोनों के बीच में यहाँ बना है। तो यहाँ पे कॉर्टेक्स अंदर की ओर घुस रहा था, यहाँ पे जो रीनल पेल्विस है, रीनल पेल्विस जब अंदर की ओर घुस जाता है उसे हम कहते हैं कैलिक्स, ठीक। सारे जब प्लूरल हो जाता है तो उसे कैलिसेस कहते हैं। ये कैलिक्स मतलब एक अकेला, कैलिसेस मतलब कई सारे, तो ये होता है कैलिक्स, ठीक।
तीसरा चीज, ये रीनल आर्टरी है और ये रीनल वेन है। रीनल वर्ड किडनी के लिए यूज किया जाता है और आर्टरी तो आपको पता ही है, आर्टरी वेन्स, ठीक। तो ये रीनल आर्टरी होती है, ये रीनल वेन होती है। फिर ये यूरेटर की ओर जाता है, ठीक, आगे यूरेटर जहाँ पे हमारा यूरिनरी ब्लैडर, ये सारी चीजें होती हैं, आगे जाता है, ठीक। तो ये आपको फिगर याद रखना है। और ये बेसिकली आपको ये जो याद रखना है कि कॉलम ऑफ बर्टिनी क्या है और कैलिक्स क्या है, ये दोनों कैसे बने हैं, ठीक। अब आते हैं किडनी पे। <clears throat> जो किडनी होती है ये बीन शेप का स्ट्रक्चर होता है। लोकेशन जो इसकी होती है last thoracic and third lumbar vertebra. अगर वर्टिब्रा से कंपेयर करोगे तो आखिरी थोरेसिक वर्टिब्रा और तीसरी जो लंबर वर्टिब्रा होती है उसके बीच में लोकेशन किडनी होती है, ठीक। इसकी लेंथ दस से बारह सेंटीमीटर होती है, विड्थ पाँच से सात सेंटीमीटर और थिकनेस जो होती है दो से तीन सेंटीमीटर होती है। किडनी की यूनिट जो होती है फंक्शनल यूनिट, इसे कहते हैं नेफ्रॉन, ठीक। अब इसके बारे में भी पढ़ेंगे। Each kidney one million nephron, हर किडनी में एक मिलियन नेफ्रॉन होता है और ये इंपॉर्टेंट मतलब पॉइंट है जो कि NEET में पूछा जा चुका है, तो ये ध्यान रखिएगा। ईच किडनी वन मिलियन, अगर दोनों किडनी का मिला के पूछे, क्योंकि हमारे पास दो किडनी होती है तो दोनों किडनी का मिलान के पूछे तो दो मिलियन नेफ्रॉन, तो each kidney has one million nephron, ये ध्यान रखना, ठीक। अब आते हैं नीचे, तो आपको ये दिख रहा होगा, उम्मीद करते हैं, हाँ दिख रहा है। तो ये फिगर भी भाई ने ही बनाया है और ये नेफ्रॉन का फिगर है, ठीक। इस, इसको आपको अभी ध्यान में रखना है, अभी मैं इसके बारे में बताऊंगा, ठीक। अच्छा, पहले इसे पढ़ लेते हैं। तो ये जो है नेफ्रॉन का फिगर है, इसमें आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है। जैसे ये जो अंदर की ओर आ रही है इसको कहते हैं एफरेंट आर्टेरियोल, और जो बाहर की ओर जा रही है इसको कहते हैं इफरेंट आर्टेरियोल, ठीक। अब एफरेंट आर्टेरियोल जो अंदर आती है तो यहाँ पे देखिए का, काफ़ी ज़्यादा मुड़ गई है, काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे में उलझ गई है, तो इसको कहते हैं ग्लोमेरुलस, ठीक। एफरेंट आर्टेरियोल अंदर आके उलझ जाती है तो उसे ग्लोमेरुलस कहते हैं। अब किसके अंदर आती है तो बोमेन्स कैप्सूल के अंदर आती है। ये कैप्सूल टाइप के या फिर कप टाइप, कप के टाइप का एक चीज है, एक शेप होता है कप के तरह का, जिसे बोमेन्स कैप्सूल कहते हैं। इसी कप में ये ग्लोमेरुलस हो जाए मतलब रखा रहता है, ठीक। तो एफरेंट आर्टेरियोल अंदर आई, ग्लोमेरुलस बनाया और फिर उसके बाद इफरेंट आर्टेरियोल के फॉर्म में बाहर निकल गई, ठीक। जो खून होता है वो हमारा एफरेंट से घुसता है और इफरेंट से बाहर निकलता है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा बोमेन्स कैप्सूल। फिर आते हैं बोमेन्स कैप्सूल से निकली डक्ट, ये जो टेढ़ी मेढ़ी है इसको कहते हैं पी सी टी। पी सी टी का फुल फॉर्म है प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। इसको मैंने आगे लिखा है तो इसे यहाँ पे बेसिकली शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया, ठीक है। तो आगे इसका फुल फॉर्म है। अब पी सी टी, जब पी सी टी आगे बढ़ेगी तो ये स्ट्रक्चर जो है यू के शेप का, यू के शेप का येलो वाला जो स्ट्रक्चर है इसे कहते हैं हम हेनलेज लूप। हेनलेज लूप जो होता है इसके दो लिम्ब होते हैं, एक होता है डिसेंडिंग लिम्ब, एक होता है असेंडिंग लिम्ब। डिसेंडिंग मतलब उतरना, तो ये नीचे उतरने वाला जो लिम्ब होता है इसे कहते हैं descending limb of Henle's loop.
जब ऊपर चढ़ते हैं तो उसे हम कहते हैं असेंडिंग, तो ascending limb of Henle loop जो ऊपर चढ़ रहा है इसको कहते हैं, ठीक। फिर यहाँ पे आके फिर ये टेढ़ी मेढ़ी जो लाइन बनी है इसको कहते हैं डी सी टी, पाइप जो है इसको कहते हैं डी सी टी। डी सी टी का फुल फॉर्म होता है डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, ठीक। ये भी मैंने आगे लिखा है तो यहाँ पे सिर्फ शॉर्ट फॉर्म लिख दिया है, ठीक है, डी सी टी। और फिर डी सी टी ओपन हो जाती है एक कलेक्टिंग डक्ट में, ये कलेक्टिंग डक्ट है, ठीक। यहाँ पे कलेक्टिंग डक्ट में बेसिकली यूरिन होता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, एफरेंट एट्रियोल अंदर आती है, इफरेंट बाहर ले आती है, ग्लोमेरुलस होता है, बोमेन्स कैप्सूल होता है, बोमेन्स कैप्सूल से पी सी टी निकलती है, पी सी टी के आगे फिर हेनलेज लूप होता है, पहले डिसेंडिंग लिम्ब फिर असेंडिंग लिम्ब, फिर आता है डी सी टी और डी सी टी खुल जाता है कलेक्टिंग डक्ट के अंदर। अब ये जो इफरेंट आर्टेरियोल है इसमें कई सारे ब्रांचेस निकलती है, जैसे ये निकली है वैसे ये ब्रांच जो है ये ब्रांच नीचे आ जाती है और ये इन्हीं के पैरेलल में जो ये हेनलेज लूप है इसी के पैरेलल में ऐसे नीचे आती है, फिर इसी के पैरेलल में ऐसे ऊपर जाती है और इसको हम कहते हैं वासा रेक्टा। तो वासा रेक्टा आपको ध्यान में रखना है क्या है, हेनलेज लूप जो होता है ये हेनलेज लूप है, इसी के पैरेलल में इफरेंट आर्टेरियोल की एक ब्रांच होती है उसी को कहते हैं वासा रेक्टा, ठीक। अगर कुछ ना समझ में आए तो कमेंट कर देना, सही से समझा दूंगा, ठीक है। ये नहीं कि ऐसे ही चले जाओ एग्जाम देने। तो ये फिगर उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे कुछ चीजें देखिए, माल्फिजियन बॉडी और रेनल कॉर्पस्कल। देखो जो ग्लोमेरुलस होता है ये हमारा ग्लोमेरुलस है और ये बोमेन्स कैप्सूल में रखा है, तो ग्लोमेरुलस जो होता है और बोमेन्स कैप्सूल, इन दोनों को मिला के हम माल्फिजियन बॉडी कहते हैं या फिर इसी को रेनल कॉर्पस्कल कहते हैं। तो glomerulus plus Bowman's capsule capsule is Malpighian body और रेनल कॉर्पस्कल, ठीक। तो इसी तरह आपको ध्यान में रखना है। फिर है हेनलेज लूप। हेनलेज लूप जो होता है हेयर पिन शेप का होता है, ठीक है। ये जो हेनलेज लूप है ये हेयर पिन शेप का होता है, बाल में लगाने वाली जो पेन होती है, ठीक, उसी के शेप का होता है, लड़कियां लगाती हैं, ठीक। फिर जो पी सी टी, डी सी टी और माल्फिजियन बॉडी होते हैं ये कॉर्टेक्स रीजन में होते हैं, ठीक। मैंने आपको बताया था किडनी में दो रीजन होते हैं, कॉर्टेक्स और मेडुला। तो पी सी टी, डी सी टी और माल्फिजियन बॉडी होते हैं ये कॉर्टेक्स रीजन में, यानी कि बेसिकली ये पूरा ऊपर वाला पार्ट जो होता है ये कॉर्टेक्स रीजन में होता है। लूप ऑफ हेनले जो है वो मेडुला रीजन में होता है, यानी नीचे वाला पार्ट जो होता है मेडुला रीजन में। तो ये आपको समझ में आया होगा। इस फिगर को देखिए, इस फिगर में ये कॉर्टेक्स है तो कॉर्टेक्स के साइड पी सी टी, डी सी टी और माल्फिजियन बॉडी होगी और लूप ऑफ हेनले ऐसे अंदर की ओर गया होगा इस तरीके से, ठीक। तो ये आपको ध्यान में रखना है इससे। तो ये हो गया। अब आते हैं cells of Bowman's capsule. Bowman's capsule की जो सेल्स होती हैं वो पोडोसाइट होती हैं, इनको एक स्पेशल नाम दिया गया है और ये इंपॉर्टेंट है। तो बोमेन्स कैप्सूल की जो सेल होती हैं उन्हें पोडोसाइट कहा जाता है, छन्नी की तरह काम करती हैं, ठीक। तो ये था हमारा पहला पेज, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक। तो अब आते हैं सेकंड पेज पे।
तो पेज टू पे अब हम आ गए हैं और ये पूरा नॉलेज का क्लाउड बन गया है एकदम। तो इसको हम एक एक करके सारी चीज़ें पढ़ेंगे इस पर। तो अब हम आते हैं यूरिन फॉर्मेशन पे। यूरिन फॉर्मेशन में तीन स्टेप होते हैं, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, रीएब्सॉर्प्शन और सिक्रीशन। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन सबसे पहले पढ़ते हैं, इसको थोड़ा और जूम करते हैं, अब अच्छे से दिख रहा होगा आपको। तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन बेसिकली एक चीज़ क्या बता दूं, मतलब देसी शब्दों में बता दें अगर, तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन क्या होता है, हमारी जो ब्लड है उसका उसको छानना होता है, तो उसे कहते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। तो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड यानी ब्लड को छानना जो होता है उसे कहते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। ये कितना ब्लड छानता है, एक सौ ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल पर मिनट। हर मिनट में ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल ब्लड जो है वो छाना जाता है, वो फिल्टर किया जाता है, ठीक। तो इसे कहते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। अब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट यानी जी एफ आर, जी एफ आर क्या होता है, फिल्ट्रेट फॉर्म पर मिनट। तो ब्लड को छानने के बाद जो फिल्ट्रेट बना उसी को कहते हैं जी एफ आर। तो जी एफ आर कितना होता है एक नॉर्मल ह्यूमन बॉडी का, एक सौ पच्चीस एम एल पर मिनट या फिर एक सौ अस्सी लीटर पर डे। ये दोनों ncert में पूछा गया, मतलब दिया गया है और NEET में पूछा गया है दोनों डेटा, तो दोनों डेटा आपको ध्यान में रखना है। तो जी एफ आर एक नॉर्मल बॉडी का कितना होता है, एक सौ पच्चीस एम एल पर मिनट या फिर एक सौ अस्सी लीटर पर डे, ये होता है जी एफ आर। अब आते हैं, अच्छा तीन स्टेप थे यूरिन फॉर्मेशन में, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन इसको पढ़ लिया आपने, रीएब्जॉर्प्शन, सिक्रीशन जो है इसके बारे में हम यहाँ पे पूरा पढ़ेंगे। इस पूरे मतलब ये इसको एक अकेली जगह पे नहीं लिखा गया है, अलग अलग जगह पे ncert ने लिखा है, तो उसी अकॉर्डिंग पढ़ना पड़ेगा, ठीक। अब जी एफ आर जो होता है रेगुलेशन किया जाता है, इसको कम या ज्यादा कर सकती है कौन, जे G S L, juxta glomerular apparatus. तो जे जी एस एल कैसे बनती है, formed where D C T and afferent arteriole contact, जहां पे डी सी टी और एफरेंट आर्टेरियोल कॉन्टैक्ट करते हैं वहां पे क्या बनता है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस बनता है, ठीक। अब if G F R decrease, अब मान लीजिए जी एफ आर कम हो गया किसी रीजन से, जी एफ आर कम हो गया, तो जो जे जी सेल्स हैं यानी जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स हैं वो सिक्रीट करेंगी रेनिन को। अब रेनिन क्या करता है, रेनिन का काम होता है increase G F R by increasing blood flow. Renin क्या करता है, ब्लड फ्लो को बढ़ा देता है, यानी काफी ज्यादा ब्लड भेजने लगेगा। तो जब काफी ज्यादा ब्लड भेजने लगेगा तो जी एफ आर बढ़ जाएगा। तो इसी वजह से जो जे जी सेल्स होती हैं वो रेनिन को सिक्रेट करती हैं और अगर जी एफ आर कम है तो वापस से जी एफ आर को बढ़ा देती हैं। तो ये हो गया एक तरह का रेगुलेशन, अगर कम हुआ तो बढ़ा दिया गया, ठीक। यूरिन रिलीज, यूरिन कितनी निकलती है, डेढ़ litre per day, one point five litre per day लगभग यूरिन हम करते हैं, ठीक। फिर रीएब्जॉर्प्शन, रीएब्जॉर्प्शन एक्टिवली और पैसिवली होता है। पैसिवली अगर देखें तो वाटर का और नाइट्रोजन वेस्ट का। अब आप कहेंगे कि वेस्ट का अब आप कहेंगे कि वेस्ट का रीएब्जॉर्प्शन क्यों होता है, तो मतलब एक तरह की आयन का कंसंट्रेशन बना मतलब मेंटेन करने के लिए, ऑस्मोलैरिटी मेंटेन करने के लिए थोड़ा बहुत नाइट्रोजन वेस्ट वापस से रीएब्जॉर्ब किया जाता है, ठीक। तो रीएब्जॉर्प्शन जो होता है पैसिवली वाटर और नाइट्रोजन वेस्ट का होता है, एक्टिवली ग्लूकोज, अमीनो एसिड और सोडियम आयन, इस इन चीजों का होता है, ठीक। तो ये रीएब्जॉर्प्शन हो गया। अब हम यहाँ पे आते हैं। अब यहाँ पे इस पेज में हमें क्या पढ़ना है, इस पेज में बेसिकली हमें पढ़ना है कि पीसीटी का क्या काम है, हेनलेज लूप का क्या काम है, डीसीटी का क्या काम है और कलेक्टिंग डक्ट का क्या काम है। तो इस पेज में मतलब मतलब जो इस फिगर में चीज़ें बताई गई हैं उसको हमें यहाँ पे पढ़ना है। तो सबसे पहले हमें पीसीटी देखते हैं। पीसीटी को कहा जाता है प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। तो ये क्या चीज़ एब्जॉर्ब करती है, मोस्ट ऑफ the nutrient, ज़्यादातर न्यूट्रिएंट ये एब्जॉर्ब कर लेती है, ठीक। जैसे यहाँ पे ब्लड छनता है तो मैंने बताया बहुत तगड़ा छल मतलब फिल्ट्रेशन होता है, तो उस फिल्ट्रेशन में न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो भी छन के अंदर आ जाते हैं। लेकिन न्यूट्रिएंट्स हमें चाहिए, हमें न्यूट्रिएंट वेस्ट थोड़ी करने हैं, क्योंकि अगर न्यूट्रिएंट्स अगर यहाँ पहुँच जाएंगे तो वो यूरिन के साथ न्यूट्रिएंट्स बाहर निकल जाएंगे, तो लेकिन न्यूट्रिएंट्स हमें चाहिए। तो न्यूट्रिएंट्स जो छन के यहाँ पे आते हैं ये पीसीटी कर क्या कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है, ठीक, कि वेस्ट ना हो कोई चीज़, ठीक है। तो ये होता है पीसीटी होता है प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। क्या एब्जॉर्ब करती है, मोस्ट ऑफ the nutrient, ज्यादातर न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर लेती है। Seventy to eighty percent electrolyte, सत्तर से अस्सी परसेंट इलेक्ट्रोलाइट्स एब्जॉर्ब कर लेती है। वाटर एब्जॉर्ब करती है, इसके अलावा बाइकार्बोनेट भी एब्जॉर्ब करती है। क्या सिक्रेट करती है, तो H plus, ammonia और K plus, ये चीजें वो पीसीटी जो होती है सिक्रेट कर देती है, ठीक। तो आपको ये पता चल गया कि पीसीटी क्या एब्जॉर्ब करती है, क्या सिक्रेट। अब आते हैं हेनलेज लूप। हेनलेज लूप जो होता है इसमें डिसेंडिंग लिम्ब होता है और असेंडिंग लिम्ब होता है। एक्चुअली यहाँ पे लिम्ब होगा एल I am B, ठीक, लेकिन मैं यहाँ पे भी काटूंगा नहीं क्योंकि खराब हो जाएगा। तो इसके ऊपर मैं छोटा सा पेज चिपका के बाद में पीडीएफ जब दूंगा आपको तो एकदम सही कर दूंगा, ठीक है। तो ये डिसेंडिंग लिम्ब होता है और असेंडिंग लिम्ब, ये तो मैंने बताया था आपको। अब जो डिसेंडिंग लिम्ब होता है परमिएबल टू वाटर, ये वाटर को परमिएबल होता है, परमिएबल मतलब वाटर इसके आर पार आ जा सकता है, लेकिन इम्परमिएबल टू इलेक्ट्रोलाइट, लेकिन इलेक्ट्रोलाइट्स जो होते हैं ये इसके आसपास नहीं जा सकते। अब permeable to water, water are पार जा सकता है, तो ये क्या करता है, कंसंट्रेट कर देता है फिल्ट्रेट को, फिल्ट्रेट को कंसंट्रेट कर देता है, पानी को बाहर भेज देता है। जैसे पानी पानी जैसे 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 पानी कम होता जाएगा वैसे वैसे कंसंट्रेशन बढ़ता जाएगा। तो ये क्वेश्चन आ जाता है NEET में कि जो डिसेंडिंग लूप होता है, डिसेंडिंग लिम्ब होता है हेनलेज लूप का, वो क्या करता है, तो वो कंसंट्रेट करता है फिल्ट्रेट को। फिर असेंडिंग लूप, असेंडिंग लूप जो होता है वो इम्परमिएबल टू वाटर, वाटर के इम्परमिएबल होता है, यानी वाटर उसके आर पार नहीं जा सकता, लेकिन परमिएबल टू इलेक्ट्रोलाइट, लेकिन इलेक्ट्रोलाइट के परमिएबल होता है। तो और ये करता क्या है, डाइल्यूट फिल्ट्रेट, ये डाइल्यूट फिर से डाइल्यूट कर देता है, ठीक। वाटर कहीं जा नहीं सकता है, इलेक्ट्रोलाइट को बाहर निकल जाता है। जब इलेक्ट्रोलाइट बाहर निकल जाएंगे तो कंपेयर कंपेयर मतलब कंपेरेटिवली जो वाटर है उसकी मतलब जो वाटर है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इस वजह से असेंडिंग लूप जो होता है डाइल्यूट करता है। एक्चुअली यहाँ पे अगर मैं आपको सही से समझाऊं तो एक मिनट, कंसंट्रेशन मान लेते हैं यहाँ पे पानी भरा हुआ है पूरे में, ठीक है, पानी भरा हुआ है, ठीक, और यहाँ पे पत्थर पड़े हुए हैं या इलेक्ट्रोलाइट्स पड़े हुए हैं, ठीक है।
पाँच छः छः इलेक्ट्रोलाइट्स पड़े हुए हैं। तो अब इसकी कंसंट्रेशन बताई जाए तो हम इस तरह लिख सकते हैं कि छः electrolyte in hundred M L blood, hundred M L water, मान लीजिए सौ एम एल वाटर है, तो अभी एक दो तीन चार पाँच छः, हाँ ठीक है, तो छः इलेक्ट्रोलाइट है सौ एम एल वाटर में। अब इसको बोला जाए कि कंसंट्रेशन बढ़ाओ, तो कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, या फिर हम इसमें वाटर को निकाल दें। जब वाटर को निकाल देंगे तो मान लीजिए पचास एम एल कर दिया तो छः अपॉन पचास हो जाएगा। जब छः मतलब छः इलेक्ट्रोलाइट थे पहले सौ एम एल में, अब छः इलेक्ट्रोलाइट है पचास एम एल में, तो कंसंट्रेशन बढ़ गई, ठीक। अब इसी को बोला जाए कि कंसंट्रेशन दूसरी तरीके से बढ़ाने को बोला जाए तो इस तरीके से बना सकते हैं हम, इलेक्ट्रोलाइट और ऐड कर दो, जैसे छः इलेक्ट्रोलाइट थे, या फिर हम वाटर को निकाल दें तब भी कंसंट्रेशन बढ़ जा रही है, छः मतलब छः वो वाटर कम हो जा रहा है, नीचे वाला जब कम होगा तो कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, ठीक। या फिर हम इलेक्ट्रोलाइट को ऐड कर दें, छः के बजाय हम बारह इलेक्ट्रोलाइट कर दें सौ एम एल ब्लड में ही, तो क्या होगा, कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी। तो दो तरीके हैं कंसंट्रेशन बढ़ाने को, वाटर और इलेक्ट्रोलाइट है तो या फिर इलेक्ट्रोलाइट हम ऐड कर दे तो कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, या फिर हम वाटर निकाल दे तो कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी। तो यही चीज़ यहाँ पे हुआ है। तो ये डाइल्यूट क्यों कर रहा है, क्योंकि ये वाटर को तो कहीं नहीं आने लगा, लेकिन इलेक्ट्रोलाइट को निकाल दे रहा है। अब यहाँ पे देखिए छह इलेक्ट्रोलाइट थे, अगर हम पांच इलेक्ट्रोलाइट कर दें या चार इलेक्ट्रोलाइट कर दें, दो हटा दें, चार इलेक्ट्रोलाइट बने बचे सौ एम एल में, तो क्या हो गया, सौ एम एल में डाइल्यूट हो गया नहीं। तो यही चीज़ यहाँ पे किया गया है। तो असेंडिंग लूप जो होता है ये डाइल्यूट कर देता है, डिसेंडिंग लूप जो होता है ये कंसंट्रेट कर देता है। और ये इंपॉर्टेंट है, NEET में जरूर पूछा जाएगा, आपको ध्यान में रखना है, ठीक। ऐसा नहीं जरूर पूछा जाएगा, लेकिन पूछा जा सकता है, ठीक है। अच्छा, ये ना समझ में आएगा तो फिर कमेंट वमेंट करिए करिएगा तो सही से समझाएंगे, ठीक, कोई वीडियो बना के। तो अच्छा, अगर ना समझ में आए तो फिलहाल इतना रट लीजिएगा कि डिसेंडिंग लूप कंसंट्रेट करता है और असेंडिंग लूप डाइल्यूट करता है। कैसे करता है ये NEET में नहीं पूछा जाएगा, ठीक। तो ये लेकिन ये जरूर पूछा जाएगा कि करता क्या है। तो डिसेंडिंग डिसेंडिंग जो लूप है कंसंट्रेट करता है, असेंडिंग लूप डाइल्यूट करता है, ठीक। तो ये हो गया हेनलेज लूप। फिर आते हैं डी सी टी। जो डी सी टी होता है इसको कहते हैं डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। ये एब्जॉर्ब क्या करता है, सोडियम बाइकार्बोनेट वाटर, इन सबको एब्जॉर्ब करता है। और सिक्रीट क्या करता है, H plus K plus N H three, इन सबको सिक्रीट करता है, ठीक। बेसिकली जैसे पी सी टी जो जो एब्जॉर्ब करता था वही ये भी करता है, लेकिन पी सी टी में एब्जॉर्प्शन सबसे ज़्यादा होता है, डी सी टी में बहुत कम एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक। पी सी टी में काफ़ी ज़्यादा होता है, यही डिफरेंस है। फिर आते हैं चौथा, कलेक्टिंग ट्यूब। कलेक्टिंग ट्यूब क्या होती है, सम यूरिया फ्रॉम this. अच्छा, कलेक्टिंग ट्यूब बेसिकली यूरिन को इकट्ठा करती है। जितने भी नेफ्रॉन होते हैं, जैसे इस फिगर को दोबारा देखिए, ये एक नेफ्रॉन है, इसमें से यहाँ पे गई कलेक्ट, जो भी यहाँ पे ब्लड फिल्टर हुआ तो वो यहाँ पे आ गया, मतलब यूरिन बनने के बाद। इसी तरीके से यहाँ भी कोई एक नेफ्रॉन होगा, यहाँ भी कोई एक नेफ्रॉन होगा, तो सभी नेफ्रॉन से जो ब्लड फिल्टर होता है उसके बाद यहाँ पे आता है कलेक्टिंग ट्यूब में, ये कलेक्ट करती है, ठीक है।
तो कलेक्टिंग ट्यूब कलेक्ट करती है। अब इसमें पॉइंट इंपॉर्टेंट क्या है, some urea from this duct pass to medullary interstitium to keep osmolarity. जो कलेक्टिंग ट्यूब होती है इसमें से कुछ यूरिया निकल जाती है और मेडुलरी इंटरस्टिशियम बेसिकली जो मेडुला रीजन है उसमें चली जाती है। और ये क्यों होता है, to keep osmolarity, osmolarity maintain करने के लिए, ठीक ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे काउंटर करंट मैकेनिज्म, काफ़ी बड़ा काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसी वजह से मुझे, मैं बता रहा हूँ, इसी वजह से इतना ज़्यादा टाइम लगा इस वीडियो बनाने लिए, क्योंकि इन सब टॉपिक को छोटा करने में दिमाग खराब जाता है, बहुत ही अच्छे से समझा नहीं पाता हूँ मैं आपको फिर यहाँ पे, ठीक है। एक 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 टॉपिक को डिटेल में समझाने का मन करता है, लेकिन अगर डिटेल में समझाएंगे तो फिर Mind map का मतलब फ़ायदा ही क्या है, ठीक है। तो काउंटर करंट मैकेनिज्म को मैंने छोटा कर दिया है, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे लिख दिए हैं। इतना तो आपको ध्यान में रखना ही है जितना यहाँ पे, ठीक। कुछ भी ना ध्यान रखना तो इतना पढ़ के जाना एग्जाम के पहले। तो काउंटर करंट मैकेनिज्म कैसे बनती है, तो created as flow of filtrate in two limbs of two limbs of Henle's loop. Henle's loop के दो लिम्ब होते हैं, असेंडिंग डिसेंडिंग, और vasa recta is in opposite direction. तो जो फिल्ट्रेट का फ्लो होता है, चाहे हेनलेज लूप में देख लें चाहे वासा रेक्टा में देख लें, ये एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में होता है, और अपोजिट डायरेक्शन में होने की वजह से ही काउंटर कैरेक्टरिस्टिक्स करंट मैकेनिज्म बनती है। तो इस चीज को यहाँ पे समझ लो। यहाँ पे जो फिल्ट्रेट होगा, यहाँ से छना ब्लड, तो यहाँ से नीचे देखिए इस वाले लिम्ब में डिसेंडिंग लूप में नीचे आ रहा है, ठीक, जबकि यहाँ से नीचे होते फिर ऊपर जा रहा। तो अगर हम इस वाले लिम्ब को इस वाले से कंपेरिजन करें तो यहाँ नीचे जा रहा है, यहाँ ऊपर आ रहा है, तो अपोजिट फ्लो है एक दूसरे में। तो वैसे ही यहाँ भी, यहाँ पे जो खून है वो खून यहाँ पे नीचे जा रहा है और यहाँ पे ऊपर जा रहा है। तो रेड वाली दोनों पाइप में देखिए, यहाँ पे नीचे की ओर, यहाँ पे ऊपर की ओर, तो ये भी दोनों अपोजिट हैं। इसी से काउंटर करंट, जो काउंटर करंट होती है वो बनती है। काउंटर करंट मतलब अपोजिट करंट, ठीक है। तो किस किस वजह से बनती है, two limbs of Henle's loop और वासा रेक्टा, इन दोनों की वजह से बनती है। Is in opposite direction, ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में ब्लड को फ्लो कराते हैं, ठीक। हेल्प्स इन यूरिन कंसंट्रेशन, ये किस चीज में हेल्प करती है, यूरिन को कंसंट्रेट करने में हेल्प करती है। फिर यूरिन जो होती है वो four time more concentrated than initial filtrate. ये चार यूरिन जो होती है शुरुआत में जितना फिल्ट्रेट बना होता है उसके चार टाइम्स ज्यादा कंसंट्रेटेड बनती है, ठीक। अब ऑस्मोलैरिटी, ऑस्मोलैरिटी जो होती है मिली ऑस्मोल पर लीटर में नापी जाती है, यूनिट ध्यान रखिएगा, मिली ऑस्मोल पर लीटर में नापी जाती है। जो कॉर्टेक्स होता है यानी बाहर का हिस्सा किडनी का, उसमें तीन सौ मिली ऑस्मोल पर लीटर होती है। जो मेडुला होता है उसकी ऑस्मोलैरिटी बारह सौ मिली ऑस्मोल पर लीटर होती है, ठीक। Gradient is due to N A C L plus urea, जो ग्रेडियंट होता है यानी देखिए बाहर जैसे तीन सौ है अंदर बारह सौ हो गया, तो ये ग्रेडियंट बन गया, ग्रेडियंट मतलब डिफरेंस, ठीक। तो ये जो डिफरेंस बन जाता है ये N A C L और यूरिया की वजह से होता है, ठीक। तो ऑस्मोलैरिटी में या ये चीज ध्यान रखना है आपको। तो ये हो गया काउंटर करंट मैकेनिज्म। अब आते हैं मिक्ट्यूरिशन पे। मिक्ट्यूरिशन से पहले आपको तीसरे पेज पे आना है, ठीक। तो ये जो मिक्चुरेशन टॉपिक है इसको अभी हम थोड़ी देर में पढ़ेंगे। तीसरे पेज पे पहले आएंगे। तीसरा पेज क्या है, रेगुलेशन। रेगुलेशन जो होता है, रेगुलेशन मतलब होता है कि यूरिन जो निकलती है या फिर जो जी एफ आर होता है उसको कंट्रोल करना, उसको कम करना या ज़्यादा या फिर ज़्यादा करना है, तो ये चीज़ें रेगुलेशन में आती हैं, ठीक है। अब पढ़ते हैं, आपसे दिख रहा होगा। तो जो रेगुलेशन होता है ये तीन चीज़ों के द्वारा होता है, हाइपोथैलेमस, हार्ट और जे जी ए। जे जी ए आपने अभी एक बार पढ़ा भी था, यहाँ पे डिटेल्ड है, वहाँ जो पढ़ा था वो छोटा सा था, लेकिन इंपॉर्टेंट दोनों जगह था, तो इसी वजह से दोनों जगह लिखना पड़ा। तो यही अब सोच लीजिए, जे जी ए का टॉपिक जो है ये ncert ने दो जगह दिया है और दोनों जगह इतना डिफरेंस तरीके से दिया है, मतलब अलग अलग करके दिया है कि दोनों जगह लिखना पड़ा, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि हम एक ही जगह पे काम चला लें, ठीक। तो ये इसी वजह से ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाता है चैप्टर। तो जो रेगुलेशन होता है हाइपोथैलेमस, हार्ट और जे जी ए तीन द्वारा किया जाता है। पहले हाइपोथैलेमस देखते हैं। हाइपोथैलेमस मान लीजिए है, if G F R decrease, अगर जी एफ आर डिक्रीज हुआ, ठीक, तो जी एफ आर डिक्रीज होने पे क्या होगा, हाइपोथैलेमस पोस्टीरियर पिट्यूटरी को सिग्नल देगा। अब पोस्टीरियर पिट्यूटरी क्या सिक्रेट करेगी, ए डी एच या फिर जिसे हम वैसोप्रेसिन कहते हैं, ठीक। वैसोप्रेसिन क्या करता है, वाटर का रीएब्जॉर्प्शन करा देता है, mainly from D C T. D C T से वाटर का रीएब्जॉर्प्शन करा देता है। तो वैसोप्रेसिन या फिर ए डी एच का फॉर्म, अच्छा ए डी एच का फुल फॉर्म क्या होता है, anti diuretic, anti diuretic hormone इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है, या फिर इसी को वैसोप्रेसिन कहते हैं। ये क्या करता है, वाटर का रीएब्जॉर्प्शन करा देता है, कहाँ से, मेनली फ्रॉम डी सी टी से। अब जब वाटर कम हो जाएगा तो ब्लड प्रेशर जो होता है इंक्रीज कर जाता है, और जो ब्लड प्रेशर जब इंक्रीज करता है तो जी एफ आर भी इंक्रीज कर जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि जैसे हाइपोथैलेमस ने क्या किया, जी एफ आर जब उसको जब जी एफ आर कम हो गया, जैसे जी एफ आर कम होगा हाइपोथैलेमस एक्टिवेट होगा, हाइपोथैलेमस पोस्टीरियर पिट्यूटरी को सिग्नल देगा, वहां से ए डी एच निकलेगा, ए डी एच वाटर का रीएब्जॉर्प्शन कराएगा, इससे ब्लड प्रेशर बढ़ेगा और ब्लड प्रेशर बढ़ने से क्या होगा, जी एफ आर भी बढ़ जाएगा। तो ये हो गया हाइपोथैलेमस का रिक्वेशन। तो हाँ ठीक है, हाइपोथैलेमस, अच्छा ये भी याद रखिएगा कि हाइपोथैलेमस जी एफ आर को इंक्रीज करता है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन याद रखिएगा, हाइपोथैलेमस जी एफ आर को इंक्रीज कर देता है। फिर आते हैं हार्ट पे। हार्ट जो होता है, if blood flow in atria increase, अगर एट्रिया जो होती है उसमें ब्लड फ्लो अगर बढ़ गया, ठीक है, मान लीजिए ब्लड फ्लो, अब ब्लड फ्लो बढ़ा है तो मतलब ब्लड ज़्यादा है वेन्स में, और जब ब्लड वेन्स में ज़्यादा है या फिर जो आर्टरीज हैं वेन्स उनमें ब्लड ज़्यादा है तो मतलब ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा है। तो बेसिकली ब्लड फ्लो बढ़ा है तो मतलब ब्लड प्रेशर बढ़ गया है। तो blood flow in atria increase है, एट्रिया में जब ज़्यादा ब्लड आने लगेगा तो एट्रिया सिक्रीट करेगी एट्रियल नेट्रीयूरेटिक फैक्टर को, जिसे कहते हैं A N F. Atrial natriuretic, natriuretic मतलब यूरेटिक जो वर्ड है ये यूरिया से आया है, या फिर कह लीजिए इस टॉपिक से रिलेटेड आपको शो करता है। तो जो ए एन एफ है यानी एट्रियल नेट्रीयूरेटिक फैक्टर, ये क्या कराता है, वैसोडाइलेशन। वैसोडाइलेशन मतलब जो वीन्स जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनको डायलेट करा देता है, यानी मान लीजिए ये ये ब्लड वेसल थी, इसको डायलेट करा देगा तो ये इतनी, ये जो छेद होगा ये बढ़ जाएगा, ठीक है। ये ये इतनी बड़ी थी, जैसे ही डायलेशन वैसो डायलेशन होगा ये इतनी बड़ी हो जाएगी। तो ये वैसो डायलेशन, अब जब वैसो डायलेशन होगा तो ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा क्योंकि जगह काफ़ी हो जाएगी। जैसे ब्लड प्रेशर कम होगा जी एफ आर कम होगा, तो ये ठीक है। हार्ट क्या कराता है, तो ये तुम्हें आप अब ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी कि जो ए एन एफ होता है वो क्या कराता है, जी एफ आर कम करता है, जबकि हाइपोथैलेमस जी एफ आर को क्या कर रहा था, बढ़ा रहा था, ठीक। अब अब जे जी पे आ जाते हैं। If ji F R decreases, अगर जी एफ आर कम हुआ तो एक्टिवेट जे जी सेल्स, तो जे जी सेल्स एक्टिवेट हो जाएंगी और जे जी सेल्स क्या करेंगे, रिलीज रेनिन, ये रेनिन सिक्रीट करेंगी। अब ये इंपॉर्टेंट है रेनिन का काम। रेनिन क्या करेगा, एक एंजाइम है एंजियोटेंसिनोजेन, एंजियोटेंसिनोजेन जो होता है एक इनएक्टिव होता है, तो इसको रेनिन क्या करेगा, एक्टिव बना देगा, एंजियोटेंसिन वन में कन्वर्ट कर देगा। तो रेनिन पहले क्या करेगा, एंजियोटेंसिनोजेन को एंजियोटेंसिन वन में कन्वर्ट कर देगा, फिर एंजियोटेंसिन वन को एंजियोटेंसिन टू में कन्वर्ट कर देगा, ठीक। तो यही ये दोनों काम, मतलब पहले एंजियोटेंसिनोजेन से एंजियोटेंसिन वन, फिर एंजियोटेंसिन वन से एंजियोटेंसिन टू, दोनों काम रेनिन करेगा, ठीक। अब जो एंजियोटेंसिन टू है ये दो तरीके से काम कर सकता है, दो रास्ते हैं इसके पास। पहला रास्ता क्या है, ये एक पावरफुल वैसो कॉन्ट्रैक्टर है, जैसे वैसो डायलेशन अभी आपने पढ़ा था, ये वैसो कॉन्ट्रैक्टर यानी ये ये ब्लड वेसल्स को छोटा कर देता है, उनका जो ल्यूमेन होता है वो छोटा कर देता है। अब जैसे इतना बड़ा था तो इसमें आराम से ब्लड फ्लो कर रहा था, अब इसको आप पाइप को छोटा कर देंगे तो ब्लड का प्रेशर जो होता है वो बढ़ जाता है, ठीक। तो पावरफुल वैसो कॉन्ट्रैक्टर होता है, ये क्या करेगा, ब्लड प्रेशर को बढ़ा देगा और जी एफ आर बढ़ा देगा। तो जी एफ आर हमारे पास क्या हुआ था, कम हुआ था, जी एफ आर बढ़ गया। दूसरा रास्ता इसके पास क्या है, ये एक्टिवेट कर देता है एड्रिनल कॉर्टेक्स को, और जैसे ही एड्रिनल कॉर्टेक्स एक्टिवेट होगा, एड्रिनल कॉर्टेक्स सिक्रेट करेगा एल्डोस्टेरॉन को। अब एल्डोस्टेरॉन क्या करेगा, reabsorption of H two O and N A plus of from D C T. D C T जो रीजन है वहां से वाटर और सोडियम को रीएब्जॉर्ब कराएगा। अब जब वाटर रीएब्जॉर्ब होगा तो वो ब्लड को, जैसे ब्लड में पानी ज्यादा हो जाएगा ना, क्योंकि हम वापस रीएब्जॉर्ब कर रहे हैं, तो जब पानी जब ज्यादा हो जाएगा तो ब्लड प्रेशर जो होता है इंक्रीज कर जाता है, ब्लड का वॉल्यूम बढ़ जाता है, तो ब्लड प्रेशर इंक्रीज करेगा और जी एफ आर इंक्रीज कर जाएगा। तो एंजियोटेंसिन जो होता है वो दो तरीके से काम कर सकता है, और ये इंपॉर्टेंट है, ये मतलब एक एक घंटे लग जाते हैं इसको समझाने में, ठीक है। आपको दो सेकंड में समझ में आ जा रहा है ये चीज़, तो अगर आ जा रहा है तब तो बहुत अच्छी बात है, ठीक। आ ही गया होगा क्योंकि कुछ खास तो लिखा नहीं है मैंने इसमें, एकदम आसान तरीके से लिखा है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि एंजियोटेंसिन सेकंड जो होता है ये दो तरीके से काम कर सकता है, दोनों में क्या होगा, आखिरी में जी एफ आर बढ़ गया है, ठीक। अब ये जो रे, रेनिन और एंजियोटेंसिन एक दूसरे से मिलकर काम करते हैं, इसको कहते हैं रेनिन एंजियोटेंसिन मैकेनिज्म, इसको मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक। तो ये होता है रेगुलेशन। रेगुलेशन में आपको बेसिकली अगर कुछ ना याद कर पाओ तो क्या याद रखना है, हाइपोथैलेमस जो होता है जी एफ आर बढ़ाएगा, हार्ट जो होता है ये जी एफ आर कम करेगा, हार्ट या फिर कह लीजिए A N F, N F basically A N F ज़्यादा पूछा जाता है तो एन एफ ज़्यादा याद रखिएगा। तो ए एन एफ क्या करेगा, जी एफ आर कम करेगा। जे जी ए सेल्स जो होती हैं वो जी एफ आर को बढ़ाती हैं, या एंजियोटेंसिन एंजियोटेंसिन टू जो होता है वो जी एफ आर को बढ़ाता है। ये चीज़ तो बेसिकली याद रखिएगा। दूसरी चीज़ ये याद रखिएगा कि जिस हिसाब से जी एफ आर बढ़ेगा या घटेगा उसी हिसाब से ब्लड प्रेशर जो होता है वो भी बिहेव करता है। जैसे जी एफ आर यहाँ इंक्रीज कर रहा है तो ब्लड प्रेशर इंक्रीज कर रहा है, यहाँ ब्लड प्रेशर डिक्रीज कर रहा है तो जी एफ आर कम हो रहा है, यहाँ ब्लड प्रेशर इंक्रीज हुआ तो जी एफ आर इंक्रीज हुआ, ब्लड प्रेशर इंक्रीज हुआ तो जी एफ आर इंक्रीज हुआ। तो उसी के अकॉर्डिंग जी एफ आर चेंज होता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। ठीक, तो ये हो गया रेगुलेशन। अब आते हैं हम सेकंड पेज पे वापस और ये पढ़ेंगे मिक्ट्रेशन का टॉपिक। तो जो यूरिनरी ब्लैडर होता है उसमें यूरिन बढ़ती भ, मतलब भरती जाती है धीमे धीमे, जितना भी जो ब्लड छाना है तो वो यूरिन में कन्वर्ट हुआ है, यूरिन जो होता है भरती जाती है। जो यूरिन भरेगी तो यूरिनरी ब्लैडर जो होता है ये स्ट्रेच करता है, ये फैलता है। When it fills up with urine, जब ये फैलेगा, स्ट्रेच करेगा तो give signal to C N S, तो ये सी एन एस को सिग्नल देगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को। C N S give signal to initiate, अब सी एन एस करेगा क्या करेगा, सी एन एस वापस सिग्नल देगा किस चीज के लिए, contraction of smooth muscle of bladder. Bladder जो है यूरिनरी ब्लैडर, इसकी स्मूथ मसल को कॉन्ट्रैक्शन करने के लिए और साथ ही साथ relaxation of urethral sphincter, urethral sphincter जो होता है उसको रिलैक्स करने के लिए। अगर ये यूरेथ्रल स्फिंक्टर एक तरह का दरवाजा होता है, अगर ये रिलैक्स होगा तभी जो यूरिन है वो बाहर निकल पाएगी, ठीक। तो ये जब दोनों काम सी एन एस जो होता है सिग्नल देता है, और जैसे ये दोनों काम होते हैं क्या होता है, यूरिन is released, urine निकलती है, और जो यूरिन निकलती है उसको हम इंग्लिश में कहते हैं मिक्ट्यूरिशन। बेसिकली सूसू करने को इंग्लिश में मिक्ट्यूरिशन कहा जाता है। तो ये release of urine is micturition, ठीक, ये हो गया मिक्ट्यूरिशन। अब यूरिन के बारे में दो बातें या दो शब्द यहाँ से सीख लीजिए। पी एच जो होता है यूरिन का छः होता है, ठीक, यानी स्लाइटली एसिडिक होगी, ठीक। पच्चीस से तीस gram urea excreted per day, urine के थ्रू हम पच्चीस से तीस ग्राम यूरिया हर दिन एक्सक्रीट कर देते हैं, ठीक है। अब जो हमारी यूरिन होती है अगर उसमें ग्लूकोज पाया जाए, ग्लूकोज इन यूरिन, तो उसे हम कहेंगे ग्लाइकोसूरिया। तो ग्लाइकोसूरिया क्या होता है, ग्लूकोज इन यूरिन, हमारे यूरिन में ग्लूकोज पाया गया, जनरली नहीं होता है, ठीक है। ये कंडीशन अगर देखने को मिली तो हम ग्लाइकोसूरिया कहेंगे। अगर हमारे यूरिन में कीटोन बॉडीज पाई जाती हैं तो हमें उसे कहते हैं कीटोन्यूरिया। तो ये दोनों कंडीशन जो होती हैं ग्लाइकोसूरिया और कीटोन्यूरिया, ये इंडिकेट करती हैं डायबिटीज मेलाइटस को, ठीक। तो ग्लाइकोसूरिया और कीटोन्यूरिया किसको इंडिकेट करती हैं, डायबिटीज मेलाइटस, यानी कि जिस मतलब जिसका यूरिन का टेस्ट हुआ है उसको हो सकता है कि डायबिटीज मेलाइटस हो, ठीक है। तो ये हो गया यूरिन के बारे में। अब आते हैं नीचे, यहाँ पे अब जो आप ये देख रहे हैं और ये देख रहे हैं और ये देख रहे हैं, ये एक्चुअली इसका नाम होता है स्वेट। यहाँ पे लिखा ना स्वेट, तो एक्चुअली जहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ लाइट चली गई है, तो लाइट चली गई, अब स्वेट जो है मेरा पसीना वही गिरा हुआ है, ठीक है, खराब गया, चलो ठीक है कोई नहीं। यहाँ पे पढ़ते हैं। तो जो बेसिक ऑर्गन होता है हमारे एक्सक्रीशन करने के लिए वो तो किडनी होता है। किडनी के अलावा लंग्स, लीवर भी जो होते हैं, और इसके अलावा स्वेट और सीबेसियस ग्लैंड जो होते हैं ये भी एक्सक्रीशन का काम करते हैं। लंग्स क्या एक्सक्रीट करता है? वाटर। इसके अलावा दो सौ M L C O two हर मिनट, हर मिनट में हम दो सौ एम एल कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल देते हैं लंग्स के द्वारा, तो ये भी तो एक्सक्रीशन है। वाटर कैसे? वाटर वेपर के थ्रू, वाटर वेपर जो हमारे नाक से वाटर वेपर निकलता है वो भी लंग्स के थ्रू ही निकलता है, तो ये भी एक्सक्रीशन है। तो लंग्स वाटर, इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड सिक्रीट करता है। कार्बन डाइऑक्साइड का वॉल्यूम आपको याद रखना है कि दो सौ एम एल हर मिनट, ठीक। लीवर, लीवर में बाइल साल्ट्स बनते हैं, डिग्रेडेड स्टेरॉइड हार्मोन्स बनते हैं, कोलेस्ट्रॉल बनते हैं, इसके अलावा विटामिन और ड्रग्स भी जो होते हैं, ये सारी चीजें लीवर में होती हैं और इन अल्टीमेटली इनको सिक्रीट करना होता है। तो ये भी जो लीवर है वो क्या करता है? सिक्रेशन का काम करता है इन सारी चीजों को, ठीक। फिर आते हैं स्वेट। स्वेट जो होता है पसीना, इसमें N A C L, urea और लैक्टिक एसिड होता है। तो बेसिकली ये जो चमक रहा है हल्का यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, इसमें N A C L, urea और लैक्टिक एसिड है, ठीक है। तो ये ये भी स्वेट जो होता है ये भी एक तरह का सिक्रीशन है, सॉरी एक्सक्रीशन है, ठीक है। फिर है सीबेसियस ग्लैंड। सीबेसियस ग्लैंड जो होता है, जैसे आप कहते नहीं कि चेहरे पे पानी तेल तेल टाइप का लगता है, तो तेल एक्चुअली जो होता है उसे सीबम कहा जाता है। जो सीबम होता है जो कि चेहरे पे हल्का तेल टाइप का दिखता है, ठीक है। सीबम जो होता है इसमें स्टेरॉल्स होते हैं, हाइड्रोकार्बन्स होते हैं और वैक्स होते हैं। तो ये भी सीबेसियस ग्लैंड जो होते हैं ये भी एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं, ठीक। तो किडनी के अलावा लंग्स, लीवर, स्वेट और सीबेसियस ग्लैंड भी हमारा एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं। ncert ने इसके आखिरी में ये चीज टॉपिक में बताई है, ठीक। अब आते हैं हीमोडायलिसिस। हीमोडायलिसिस क्या होता है? अगर किडनी का किसी की फेल हो जाए तो उसे एक मशीन पे रखा जाता है जिसे कहते हैं डायलाइजिंग मशीन, और उस उस प्रोसेस को क्या कहते हैं जो वो मशीन करती है उसे कहते हैं हीमोडायलिसिस। हीमोडायलिसिस जो होता है अच्छा बड़ा टॉपिक है, पढ़ने लायक है, लेकिन यहाँ पे छोटे में आपको समझाना है। तो हम क्या करते हैं, ब्लड इन आर्टरी, किसी भी आर्टरी से ब्लड निकालते हैं, उसमें ऐड करते हैं एंटीकोआगुलेंट। एंटीकोआगुलेंट इसलिए ऐड करते हैं कि ब्लड जम ना जाए। जैसे बॉडी के बाहर आने पे ब्लड को जो होता है there is a possibility कि वो जम जाएगा, ठीक, काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है, उतना टेम्परेचर ना मिले कारण या उतना उतना ऑस्मोलरिटी ना मिले, तो इस वजह से जम सकता है। तो एंटीकोआगुलेंट बनाते हैं लाइक हिपेरिन। हिपेरिन एक एंटीकोआगुलेंट होता है, ये ब्लड को जमने से रोकता है, ठीक। तो आर्टरी का ब्लड हमने निकाला, उसमें हिपेरिन मिलाया, हिपेरिन मिला के उसको डायलाइजिंग यूनिट में भेज दिया। डायलाइजिंग यूनिट होती है जो वो सेलोफेन से बनी होती है, प्लस डायलाइजिंग फ्लूइड भरा होता है। डायलाइजिंग फ्लूइड जो होता है ये इसका जो कॉन्स्टिट्यूएंट होता है वो बेसिकली प्लाज्मा होता है। जैसे हमारा जो हमारे ब्लड में प्लाज्मा होता है सेम उसी तरह का, मतलब सेम वही चीजें डायलाइजिंग फ्लूइड में होती है।
तो लेकिन एक चीज को छोड़ के, plasma without nitrogen waste, nitrogen waste को छोड़ के बाकी सारी चीजें इस डायलाइजिंग फ्लूइड में होती हैं जो कि प्लाज्मा में होती हैं, ठीक। अब क्या कहता है, डायलाइजिंग यूनिट जो होती है इसी में ब्लड फिल्टर होता है। Cleared blood is added with anti heparin, जो ब्लड फिल्टर हो जाता है वो क्लियर हो जाता है। तो क्योंकि किडनी है नहीं तो डायलाइजिंग यूनिट का आ, मतलब हमने हेल्प ली, डायलाइजिंग यूनिट ने ब्लड को प्योर किया, कलर क्लियर किया और उसमें हम फिर क्या करते हैं, एंटी हिपैरिन मिला देते हैं, यानी जो हमने हिपैरिन मिलाया था उसको हटाने के लिए एंटी हिपैरिन मिला देते हैं और फिर वेंस में पंप कर देते हैं, ठीक। तो ये जो पूरी प्रोसेस है ये हीमोडायलिसिस कहलाती है, ठीक है। किसी की किडनी जब खराब हो जाती है तो ये यूज होती है। हालांकि अगर किडनी खराब जाए और डायलाइजिंग यूनिट आप ना यूज करना चाहें तो जो अल्टीमेट मेथड होता है वो होता है ट्रांसप्लांट। ये यहाँ पर लिखा है, देखिए, ultimate remedy to kidney failure is kidney transplant. Kidney को ट्रांसप्लांट करना एक अल्टीमेट मेथड होता है किडनी फेल्योर के लिए, ठीक। यहाँ पे आपको डिसऑर्डर पढ़ने हैं, बहुत ही कम बताए गए हैं। एक तो है यूरेमिया। यूरेमिया क्या होता है, urea accumulation in blood, blood में हमारे यूरिया एक्यूमुलेट करने लगता है, may lead to kidney failure. इससे क्या हो सकता है, किडनी फेलियर फेल हो सकती है, ठीक। फिर अगर किडनी फेल होगी तो आपको या फिर हीमोडायलिसिस यूज करना पड़ेगा या फिर किडनी ट्रांसप्लांट करानी पड़ेगी। अल्टीमेट तरीका जो है वो किडनी ट्रांसप्लांट है, ठीक। फिर दूसरा renal calculi. Renal calculi basically पत्थर जो होता है, पथरी हो जाती है जिसे कहते हैं, stone of crystallized salt, example oxalate, ये जो होता है जम जाता है, उसी को रीनल कैलकुलाई कहते हैं। फिर है ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस। ये क्या होता है, inflammation of glomeruli of nephron. Nephron जो होती है उसकी ग्लोमेरुलस जो होता है उसमें इन्फ्लामेशन होता है, तो इसे कहते हैं ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस। नेफ्रॉन, इतनी गंदी राइटिंग बनी है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। तो ये बहुत ही बड़ी मुसीबत, बहुत ही बड़ा Mind map खत्म हुआ अब, ठीक है। ये तीसरा पेज था, ये था दूसरा पेज, और यहाँ पे है हमारा पहला पेज, ठीक है। तो तीनों पेज हमने पढ़ लिए हैं excretory product and elimination के। इसमें सारे टॉपिक भी हमने कवर कर लिए हैं, सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, ठीक। और pdf जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। तो thank you very much. अब शेयर सब्सक्राइब जो करना हो थोड़ा बहुत कर दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है छब्बीस घंटे तो बनाने में ही लगे हैं, अब पढ़ाने में और अपलोड करने में जो भी लगा हो, तो इतनी मेहनत की है तो थोड़ा शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। चैनल थोड़ा ग्रो करे तो अच्छा रहेगा।
तो ठीक है, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा ये बताइएगा। और हाँ, मैंने बताया था ना कि आपको ये जो फिगर्स है वो मेरे भाई ने बनाए हैं, तो उसने बोला है कि उसे इंस्टाग्राम पे फॉलोअर चाहिए, तो चार छः जो चार छः लोग आप में से कोई ना कोई चले जाके मतलब जाके फॉलो कर लीजिएगा। आ, मतलब ऐसा नहीं कि मैं कह रहा हूँ जाके फॉलो करें, चार छः लोग जो आप में से जिनके पास इंस्टाग्राम हो, इस समय टाइम हो, जाके फॉलो कर लेना उसको। ड्रिंक एंड ड्रॉ पे, ड्रिंक एंड ड्रॉ नाम से है, ठीक है, ऐसे अंडर स्कोर लगा हुआ है, तो इंस्टाग्राम पे जाके उसको फॉलो कर लेना, ये उसकी फीस थी। ठीक, तो thank you very much. इस वीडियो को बनाने में काफ़ी टाइम लगा और इस Mind map को बनाने में काफ़ी टाइम लगा, ठीक है। पढ़ाने में तो खैर बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा, मैंने सोचा था कि काफ़ी ज़्यादा लग जाएगा, उतना नहीं लग पाया, ठीक है। तो ठीक है, thank you very much video देखने के लिए। सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगला वीडियो जल्दी ही आ जाएगा, ठीक है। Thank you.